Hi developers, so data structure with JavaScript के इस पार्ट में हम लोग बात करने वाले हैं Adjacency List Graph के बारे में। आपको पता है Graph दो तरीके से रिप्रेजेंट करा जा सकता है। एक होता है हमारा Adjacency List Graph जो हम लोग इस वाले पार्ट में पढ़ेंगे, और एक होता है हमारे पास एडजेसेंसी मैट्रिक्स Graph जो हम लोग लास्ट वाले पार्ट में पढ़ चुके हैं। सो एडजेसेंसी मैट्रिक्स के अंदर बेसिकली हम लोग टू डी एरे का यूज करते हैं, टू डायमेंशनल एरे का यूज करते हैं, वो मैं आपको बता चुका हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा पूरी Playlist का, वहां से आप वीडियो देख भी सकते हो। बट जो Adjacency List Graph होता है ना, इसके अंदर आप चाहो तो लिंक लिस्ट यूज कर लो, चाहे तो आप मैप Data Structure यूज कर लो, एंड चाहो तो आप लोग normal object and array use कर लो, राइट। सो हम लोग क्या यूज करेंगे, हम लोग यहाँ पे ऑब्जेक्ट एंड एरे यूज करेंगे। रीजन बीइंग कि अगर आप फ्रेशर हो, हो सकता है कि आपको पहले से link list and map data structure के बारे में पता हो, बट किसी और डेवलपर को ना पता हो। So object and array basic चीज होती है javascript के अंदर, सो उनके बारे में सबको पता रहता है, तो हम लोग उन्हीं के साथ में यहाँ पे आ, हमारी Adjacency List Graph वाली रिप्रेजेंटेशन करेंगे। तीन छोटे छोटे पॉइंट है। सबसे पहले हम लोग व्हाइट बोर्ड के ऊपर पूरा Logic समझेंगे अच्छे से, उसके बाद में उसको इंप्लीमेंट करेंगे Program के थ्रू एंड उसको टेस्ट करेंगे वो प्रॉपरली काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। सो, जैसा मैंने आपको बताया, हम लोग यहाँ पे एरे एंड ऑब्जेक्ट यूज करेंगे, तो यहाँ पे मैट्रिक्स हमें यूज नहीं करनी है। लास्ट वाले पार्ट के अंदर आपने देखा था कि हम लोगों ने ये वाला Graph बनाया था, ये सेम Graph मैं यूज करूंगा अब भी, ठीक है। यहाँ पे सेम नोड एंड वर्टेक्स, ऐसा क्यों? ताकि आप लोग लास्ट वाले Program में और इस वाले Program में थोड़ा सा कंपेयर कर पाओ। अगर मैंने नोड आगे पीछे कर देना तो हो सकता है कि थोड़ा सा आपको कठिनाई हो, थोड़ी सी दिक्कत हो समझने के लिए, इसलिए मैं Graph सेम यूज करूंगा, बट उससे पहले एक बार के लिए मैं नॉर्मल रिप्रेजेंटेशन समझा देता हूं, ठीक है। सो Adjacency List के अंदर हम लोग क्या करेंगे, लिस्ट Graph यहां पे लिख देता हूं, ठीक है। हमारे पास कुछ नोड्स हैं, लेट्स से A B C C and D, इस तरीके से ये आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो आपको यहाँ पे टू डी या फिर एरे वगैरह कुछ नहीं बनाना, ठीक है। नॉर्मल एरे का जो मैट्रिक्स होती है वो इस तरीके की हम लोग बनाते हैं, वो आपको नहीं बनानी। आपको करना क्या है, बस आपको इस नोड से कौन कौन सी नोड कनेक्टेड है उनको पॉइंट आउट करना है। जैसे कि मैं सिंपली लिख देता हूं यहाँ पे A B C and D, और ये किस किस से कनेक्टेड है, मान लो कि ए कनेक्टेड है यहाँ पे किससे है, बी एंड सी से कनेक्टेड है, एंड बी किससे किससे कनेक्टेड है, ए एंड डी से कनेक्टेड है। इस तरीके से आपको रिप्रेजेंटेशन करनी है, ठीक है। एंड बाद में हम लोग उसको एक एरे लेंगे, एरे के एक सॉरी एक ऑब्जेक्ट लेंगे और ऑब्जेक्ट के अंदर एक एरे लेंगे, जिससे कि आपकी वो जो नोड्स हैं आराम से रिप्रेजेंट हो जाएंगे और एक दूसरे को पॉइंट आउट भी कर पाएंगी। अब देखो मैं इस वाले पार्ट के ऊपर वापस आता हूं, मेरे पास यहाँ पे ए बी सी डी, थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट कर लेता हूं ताकि आपको अच्छे समझ में आए। ये हमारे पास Graph था, इसके अंदर मैं क्या करता हूँ ना, यहाँ पे समझाता हूँ आपको। A B C D, A किस किस से कनेक्टेड है, बी से कनेक्टेड है एंड सी से कनेक्टेड है, ठीक है। डी अकेला बी से कनेक्टेड है एंड सी दोनों से कनेक्टेड है, इस तरीके से, ठीक है। अब इसकी ये तो है हमारी मैट्रिक्स, ठीक है, ये लास्ट वाले पार्ट में यूज करी थी। लिस्ट किस तरीके से बनाएंगे हम लोग, जहां पे दिखाता हूं मैं आपको। जस्ट आपको रिप्रेजेंट करने हैं A B C and D, ये आपकी ऑब्जेक्ट की कीज रहेंगी, ठीक है, ऑब्जेक्ट की कीज रहेंगी। जब Program करूंगा तो आपको बना के भी दिखाऊंगा। सो, ये आपको इस तरीके से इस एक पॉइंट आउट करेंगी जिस जिससे कनेक्टेड है। जैसे कि ए हमारी किस किस से कनेक्टेड है, बी एंड सी से। तो हम लोगों ने पहले क्या करा था, यहाँ पे जीरो जीरो इस तरीके से मेंशन कर दिया था, वो आपको मेंशन करने की जरूरत नहीं है। जस्ट आप सिंपली लिखना है आपको कि ए किस किस से कनेक्टेड है, बी एंड सी। सो मैं यहाँ पे रेड पेन ले लेता हूँ, बी एंड सी से कनेक्टेड है, ठीक है। उसके बाद में बी किस किस से कनेक्टेड है, ए इस Graph में भी दिख रहा है आपको, सी एंड डी, और यहाँ पे भी सही बात है, ये तीनों से कनेक्टेड है। तो मैं यहाँ पे सेम इस तरीके से लिखूंगा, बी के लिए किस किस से कनेक्टेड है यहाँ पे, A C and D, and C किस किस से कनेक्टेड है, यहाँ पे आप देख सकते हो ए से एंड बी से, एंड डी किस किस से कनेक्टेड है, ओनली टू सी बी, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो बस ये इससे कनेक्टेड है, ठीक है। तो ये आपका बेसिकली आप कह सकते हो एक ऑब्जेक्ट का एरे बन गया सिंपल सा। ये हमारा एक ऑब्जेक्ट रहेगा इसके ऊपर, ठीक है, इसके अंदर हमारी ये कीज रहेंगी और ये इसके अंदर इसके छोटे छोटे एरे रहेंगे जो ये नोड से कनेक्टेड है। सो, इस तरीके से इसकी रिप्रेजेंटेशन हो गई। अब इसको बना के देखते हैं हम लोग Program में कि किस तरीके से बनाएंगे। सो, uh, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक सिंपली uh, कोई भी वेरिएबल ले लेता हूँ जिसका मैं नाम रखता हूँ A D J Adjacency list लिख लेता हूँ, ए डी जे लिस्ट कर देता हूँ इसका नाम, ठीक है। और उसके अंदर क्या रहेंगी, जो हमारी मान लो कि आपको यही वाला Graph बनाना है तो इसकी जितनी भी नोड्स हैं आप नोड्स की की बना लेंगे सबसे पहले, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे क्या बना ली, हमारे पास एक की रहेगी, ठीक है, इसके अंदर कुछ डाटा रहेगा, ये किसी न किसी से कनेक्टेड रहेगी। उसके बाद में बी आएगी हमारे पास, आप चाहो तो यहाँ पे कैपिटल बी वगैरह भी ले सकते हो, वन टू थ्री भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट बेटर वे is मतलब स्मॉल ए बी सी लो, because bar bar capital वगैरह करने में दिक्कत होती है। उसके बाद में सी, सी के अंदर भी किसी किसी से कनेक्टेड रहेगी, किससे कनेक्टेड रहेगी मैं आपको बताऊंगा अभी कि किस तरीके से मेंशन करना है। डी एंड डी भी एक इसके अंदर एक एरे को पॉइंट आउट करेगी जिससे वो कनेक्टेड होगी, ठीक है। अब देखो ये हमारा बिल्कुल ब्लैंक बन गया। अब देखो ए किस किस से कनेक्टेड थी, बी एंड सी से, तो एरे के अंदर यहाँ पे दो एलिमेंट रहेंगे, एक रहेगा बी एंड एक रहेगा सी, ठीक है। इसके बाद में आ, यहाँ पे बी किस किस से कनेक्टेड है, बेटर टू बी यहाँ चेक करो ए सी एंड डी से। सो, वापिस आता हूं मैं यहाँ पे, यहाँ पे लिखूंगा ए, उसके बाद में सी एंड उसके बाद में डी, ठीक है। एंड सी किस किस से कनेक्टेड है, uh, वापस से आते हैं हम यहाँ पे ए एंड बी से, ठीक है। सो ये ए एंड बी से कनेक्टेड है। एंड लास्ट वन हमारा क्या है यहाँ पे, लास्ट वन हमारा डी वो किससे कनेक्टेड है, बी से, ठीक है। सो अब इसको अगर आपको किसी भी नोड को चेक करना है, आप ये चेक करना चाहते हो मान लो कि ए से कौन सी कौन सी नोड कनेक्टेड है, ठीक है। तो आप सिंपली कर सकते हो यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग या कंसोल डॉट वन यूज़ कर लो, Adjacency List डॉट ए, ठीक है। ये करोगे आप तो आपको जिस जिस नोड से कनेक्टेड है वो आपको डेटा यहाँ पे मिल जाएगा, बी एंड सी से कनेक्टेड है। एंड आप ये चेक करना चाहते हो कि सबसे पहले किससे कनेक्टेड है, तो आप चाहो तो सिंपली जीरो पुट कर सकते हो उसके अंदर, तो आपको जिसका फर्स्ट एलिमेंट है वो निकल के मिल जाएगा, ठीक है। सो अब मान लो कि आप चेक करना चाहते हो कि सी किस किस से कनेक्टेड है, तो सी, अच्छा डी लिखा गया, पहले डी चेक कर लेते हैं, कोई नहीं जो लिखा गया वही चेक कर लेते हैं। सो ये बी से कनेक्टेड है, सी देखते हैं सी किससे कनेक्टेड है, हमारी तीन नोड से कनेक्टेड है। सो इस तरीके से हमें इसकी ओके हाँ सॉरी बी तीन नोड से कनेक्टेड है, सी भी दो से कनेक्टेड है, तो ये हमें मिल गई। एंड अगर बी चेक करेंगे तो हमारी बी भी तीन से कनेक्टेड है, तो यहाँ पे देख सकते हैं, राइट। सो ये एक Graph Adjacency List का एग्जांपल था। नेक्स्ट वाले Program के अंदर थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स चीजें देखेंगे Graph के बारे में। Thank you so much for watching this video and please support me by subscribe my channel, like this video and share your feedbacks in comment section. Thank you, I really appreciate your time.